तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे इस वीडियो में irb infrastructure developers limited के बारे में। आईआरबी में आज चौदह परसेंट की तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। इस तेज़ी के पीछे प्रॉपर एक कारण है जो ऑफिशियल कारण है। कंपनी ने खुद बताया है, एक्सचेंज को सूचित किया है और इसको मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूँ। हालांकि अगर आज देखेंगे तो आज इसमें वॉल्यूम भी बहुत ज़्यादा ट्रेड हुआ है। अभी यहाँ पे तो वॉल्यूम दिखा रहा है तीन करोड़ सोलह लाख इक्विटी शेयर, और जिसमें से एक करोड़ इक्विटी शेयर जो है डिलीवरी में उठाया गया है, इकतीस परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज दिखा रहा है। लेकिन वहीं पे अगर हम लोग अपनी वेबसाइट पे देखेंगे, अपने ऐप पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है लगभग लगभग पौने सात करोड़ इक्विटी शेयर जो है डिलीवरी मतलब ट्रेड होता हुआ दिख रहा है। मतलब बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आज ट्रेड हुई है इस स्टॉक में अभी तक ही, केवल मतलब अभी पैंतालीस मिनट का ही ट्रेडिंग हुआ है, मतलब सवा नौ बजे से दस बजे तक का, ठीक है ना, एक घंटा भी नहीं हुआ है और सात करोड़ वॉल्यूम ट्रेड हुआ है, और वो भी केवल एनएससी का डाटा है, बीएसई का छोड़ देंगे हम। न्यूज कौन सी आई है जिसकी वजह से ये तेजी हुई है, तो नो न्यूज में जैसा कि बता रहा हूँ आप लोगों को, ऑफिशियल ही न्यूज है। एक्सचेंज को सूचित किया है कंपनी ने, और उसको अगर यहाँ पे आप लोग देखोगे तो आपको एक नोटिफिकेशन दिख जाएगा। अभी अपलोड नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हो मैं पीडीएफ ओपन किया हूँ, पीडीएफ को वेरीफाई कर लोगे। आज उनतीस तारीख है तो ये आ, कल की न्यूज़ है, आ, रात की आई है न्यूज़, ठीक है ना। तो आ, कल तो मार्केट बंद था तो आज ही रिएक्ट होगा इस न्यूज़ पे। यहाँ पे अपलोड नहीं हुआ तो चलिए, नेट का थोड़ा बहुत इशू हो जाता है, इस वजह से नहीं होगा, कोई बात नहीं है, ठीक है ना, छोड़िए। तो देखिए इसमें आ, मैटर बहुत लंबा वाला है, लेकिन डिसीजन अभी आया है। मैटर क्या है तो वो मैं आप लोगों को बता दूं कि एनएचआई की तरफ से एनएचएआई, ठीक है ना, इसके आ, आ, जो एनएचआई है आ, हमारा आ, रोड वाला जो आ, सरकारी है, national highway authority of India, इस तरह से करके इसका फुल फॉर्म है। तो उसने जो है एक ऑर्डर दिया था इस कंपनी को, irb infra को, ठीक है ना, सीधा सा। और वो जो है ऑर्डर मिला था इसको जो है 2015 में, 1 जुलाई 2015 को जो है ये ऑर्डर मिला था, और उसको कंप्लीट करना था, जो ऑर्डर कंपनी ने दिया था ये एनएचआई ने इसको आईआरबी को, उसको जो है शुरू करना था और कंप्लीट करना था 900 दिन में, ठीक है ना। <coughs> 900 दिन का मतलब सीधा सीधा अंदाज़ा लगा लीजिए कि तीन साल के आसपास का समय हो जाएगा, कम ही होगा। जिसको पूरा करना था इनको जो है दिसंबर दो हज़ार सत्रह तक पूरा करना था। लेकिन एनएचआई के तरफ से जो ज़मीन वमीन है वो जो है कुछ इसको जो है आ, मतलब कंपनी को, क्योंकि कंपनी अपना काम करेगी, काम करेगी तो उसको जो काम करने के लिए आप दिए हो तो ज़मीन वमीन सब आ, आप जो है अलॉट कर को कर, करके दो, दोगे तभी ना रोड बनाएंगे। अब कोई ज़मीन ही नहीं देगा, लफड़ा फंस जाएगा, मैटर ज़्यादा खींच जाएगा, तो सारा का सारा कॉस्ट बढ़ जाता है। जैसे कोई काम अगर आज किसी को ऑर्डर दिया जाता है, उसको बोल दिया जाता है कि तीन साल में पूरा करना है, अगर वो साल तीन साल में पूरा ना हो के अगले तीन साल के बाद छः साल में पूरा होता है या फिर उससे भी ज़्यादा, देख सकते हो सरकारी काम जो होते हैं वो लंबे खींच जाते हैं, तो उससे क्या होता है कि इन्फ्लेशन तो छः परसेंट के रेट से बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और और कई सारी चीज़ों का, जैसे कंस्ट्रक्शन में जो भी चीज़ें काम में आने वाली हैं उन सब का भी प्राइस कंटिन्यू बढ़ता रहेगा। जैसे कि सीमेंट कह लें, छड़, लोहा कह लें, स्टील कह लें, और भी सारी की सारी जो भी चीज़ें हैं उन सब का लागत बढ़ता रहेगा, ठीक है ना। तो उस वजह से जो कंपनी को ये जितने में ठेका दिया गया था ना, उससे ज़्यादा इस कंपनी का पैसा लग गया। मतलब ये अब तो यहाँ पे कितने में ऑर्डर था ये नहीं दिया गया, केवल जितना इनको जो है क्लेम इन्होंने किया उसको दिया गया है। मतलब मान लेते हैं कि एक तरह से कि कंपनी को जो है पाँच हज़ार करोड़ का एक ऑर्डर मिला था, ठीक है ना, और उसके बदले में कंपनी का जो हम मान लेते हैं कि सात हज़ार करोड़ लग गया। क्योंकि क्यों लग गया? क्योंकि देरी हो गई थी प्रोजेक्ट कंप्लीट करने में, क्योंकि एनएचआई ने ज़मीन जो है वहाँ पे बताया गया है यही कि आ, मतलब आ, पूरी नहीं हो पाई, आ, समय से परियोजना पूरी नहीं हो गई, अतः इसको जो है पूरी पूरा किया गया 2020 में, सितंबर 2020, मतलब जो दिसंबर 2017 में पूरा करना था उसको जो है दिसंबर 2020 में पूरा हुआ वो परियोजना। और देरी के कारण से समय और लागत में वृद्धि हुई, जिस के लिए उसने 12 मार्च 2021 को एनएचआई के मतलब ऊपर मुकदमा दायर कर दिया <coughs> कंपनी ने। तो वही बात है कि अब जो चीज़ पाँच हज़ार में हो जाना चाहिए तो ऑर्डर मिला था पाँच हज़ार का, मान लेते हैं एक एजम्पशन, अब तो क्लियर नहीं है, जाके 2015 में देखना पड़ेगा कि कितना ऑर्डर है, ठीक है ना। उसका कॉस्ट आ गया साल का, तो उसको तो कंपनी को तो घाटा हो गया, जहाँ पे कंपनी काम कर रही है प्रॉफिट के लिए वहाँ पे उसको लॉस हो गया। तो उसी लिए कंपनी ने एनएचआई पे जो है एक मुकदमा दायर कर दिया, ठीक है ना। और उस मुकदमे का जो है अभी फैसला आया है और सीधा कहा गया है कि एनएचआई ने जो है देरी कर दी ज़मीन वमीन प्रोवाइड कराने में, इस वजह से इनका ज़्यादा पैसा लग गया, जहाँ पे प्रॉफिट होना था वहाँ पे लॉस हो गया। तो अब कंपनी को जो है एनएचआई जो है मुआवजा के तौर पे कितना पैसा देने वाली है पता है आपको? एक हजार छः सौ इक्यासी करोड़, मतलब लगभग लगभग कहेंगे कि हम लोग सत्रह सौ करोड़ का, या फिर सीधा इसको सीधा ही बोलिए ना, उतना जितना है उतना बोलिए, एक हजार छः सौ इक्यासी करोड़ का जो है मुआवजा मिलेगा, ठीक है ना। और ये ब्याज के साथ इनको मिलेगा, हकदार है। और छः सौ इक्यावन दिन की समय तक रियायती अवधि के विस्तार तक व्यावसायिक लाभ भी आईआरबी को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये जो है आ, किया जा रहा है। कुल मिला के इतना कंपनी को पैसा मिलने वाला है सीधा एनएचआई की तरफ से।
ये जो है एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है और इसी के वजह से जो है ये बड़ी सी तेजी हम लोगों को देखने के लिए मिल रही है। अब इसका अगर हम लोग नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट एक बार के लिए देख लेते हैं कि कंपनी को जितना मिल रहा है पैसा, ये कितने दिन का इसका जो नेट प्रॉफिट काम कर जाएगा, मतलब कितने दिन अगर कंपनी काम करती तो इसका जो है आ, मतलब होता। तो इसको अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो irb infra को बस थोड़ा सा और लगेगा, ठीक है ना समय, क्योंकि ये देखना जरूरी है कि ये ये इतना पैसा इनके लिए क्या मायने रखता है, ये भी तो देखना है ना कि 1600-1700 करोड़ जो पैसा इनको मिलने वाला है ये कितना मायने रखता है। तो कितना मायने रखता है, तो यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे जाएंगे तो एक क्वार्टर में, यही मैं दिखाने के लिए आया ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि ये कितना पैसा, ये पैसा किसी के लिए बहुत मामूली भी हो सकता है, किसी के लिए बहुत, तो मतलब एक क्वार्टर में, एक क्वार्टर में मतलब पूरे तीन महीने में जितना कंपनी काम करती है, जितना खर्चा काट पीट के सब नेट प्रॉफिट बचता है ना, उससे कहीं ज़्यादा है। मतलब इतना तो इसका रेवेन्यू ही केवल है, मतलब जितना इसको पैसा अभी मिलने वाला ना, इतना तो इसका तीन महीने का रेवेन्यू होता है। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे, देख सकते हो एक सौ सत्तर करोड़, इकहत्तर करोड़ नेट प्रॉफिट कंपनी को होता है। और अब इसको अगर हम लोग साल दर साल बेसिस पे देखेंगे तो साल दर साल बेसिस पे देखिए पिछले तीन साल में अगर हम लोग जोड़ेंगे तो ये पाँच दो सात, सात आठ जो है वो जाएगा आठ सात पंद्रह, मतलब समझिए कि इक्कीस बाईस तेईस पूरे तीन साल में जितना इसको नेट प्रॉफिट हुआ था तीन साल में, याद रखिए यही मैं फोकस करा रहा हूं आपको कि तीन साल में जितना इसको नेट प्रॉफिट हुआ था उतना इसको जो है मतलब तीन साल का जितना प्रॉफिट हुआ था उतना इसको मुआवजा की तरफ से मिल रहा है, मुआवजा के तौर पे मिल रहा है कंपनी की तरफ से, एन एच ए आई की तरफ से। तो ये बहुत बड़ी रकम है और इसी वजह से ये आपको तेरह पर तेरह परसेंट की तेजी देखने के लिए मिल रही है, ठीक है ना। मुआवजा तो मिलता है लेकिन ये मुआवजा कितना बड़ा है आप इससे अंदाजा लगा लीजिए कि तीन साल की कंपनी का नेट प्रॉफिट और ये मुआवजा एक बराबर है, उससे भी ज़्यादा है ये भी। हर यहाँ पे देखेंगे एक क्वार्टर में कंपनी जितना क्वार्टर में जो है टोटल रेवेन्यू जनरेट करती है उतना उसके बराबर है। देखिए यहाँ पे साढ़े सत्रह, साढ़े सोलह, सोलह इस तरह से दिखाई दे, तो बस इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये कितना बड़ा ऑर्डर है। और यही दिखाने के लिए मैं आया, क्योंकि मेरा मेन मकसद था कि आप ये जानो कि ये कितना बड़ा ऑर्डर है, ठीक है ना, और इस वजह से ये तेजी हुई है। अब इसमें एक चीज़ और है, बीस परसेंट के आसपास इसकी तेजी हो चुकी है और पच्चीस परसेंट अगर पाँच दिन में तेजी हो जाती है तो शेयर जो है एसएम के लिस्ट में भी चला जाता है। उन्नीस बीस परसेंट की तेजी हुई है। अगर ये पिछले अगले दो दिन में, दो दिन में अगर ये पाँच परसेंट और भाग गया तो एसएम के लिस्ट में आ जाएगा। अभी नहीं आया है, अभी तो अभी बचा है, अभी पाँच परसेंट से बचा है, ठीक है ना। लेकिन अगले दो दिन में अगर ये पाँच परसेंट भाग गया ना तो फिर समझ लीजिए कि इसका एसएम के लिस्ट में जाना तय है। मेरा क्या व्यू है, मैं क्या इसमें चाहता हूँ, खरीदारी या बिकवाली, तो मेरा भी अभी इसमें पॉजिटिव है। वही बता ही रहा हूँ कि तीन साल का नेट प्रॉफिट उतना पैसा मिल रहा है भाई, क्या बात है, तो समझ रहे हो ना।
तो ठीक है, थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस इसमें फॉलो करिए, बयालीस रुपये के आसपास का इसमें स्टॉप लॉस फॉलो करिए। करेंट लेवल पे भी आ, पहला एंट्री आप लोग ले सकते हो। अगर 50 के आसपास डिप मार देता है कभी कभी मतलब मार्केट की वजह से या किसी भी तरह से, तो 50 पे इसको एवरेज भी कर सकते हैं हम लोग। तो स्टॉप लॉस बयालीस का रहेगा, एवरेज करना है तो 50 पे करिएगा। और फिलहाल में भी थोड़ी बहुत खरीदारी कर सकते हैं, क्योंकि एंट्री नहीं लेंगे तो उसका मतलब क्या नहीं रहेगा। इंतजार करेंगे 50 का, वो भाग जाएगा 75 पे, तो ये हो जाएगा। उसका अगर हम लोग टारगेट देखेंगे ऊपर की साइड में तो लगभग लगभग मेरे हिसाब से ये अस्सी रुपये तक का टारगेट आप लोगों को लॉन्ग टर्म में दे सकता है, ऐसी संभावना दिख रही है, ठीक है ना। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।